वा मेरे प्यारे बच्चो आप मुझे दिल से डून रहे थे और मैं आपके सामने आ गया मैं मितले सर आपको एजुकेशन जी चैनल में स्वागत करता हूँ आप इस चैनल को जरू सबस्क्राइब कर ले ताकि एजुकेशन रिलेटन इन्फॉर्मिशन आपको सबसे पहले पता लगे आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो आपका जेई में का जो मास कितना होगा तो परसेंटाइल कितना हो जाएगा और जब परसेंटाइल इतना है तो आपका रैंक कितना हो जाएगा मतलब हम लोग आज बात करेंगे वीडियो में कि जो मार्स वर्सेंटाइल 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 रैंक सबसे पहले पर्सेंटाई समझने से पहले आप समझ लो कि पर्सेंटेज क्या होता है हां यह difference क्या है percentage और पर्सेंटाईल में पर्सेंटेज यह है यह से आपने 90% स्कोर किया इसका मतलब है कि 100 marks का अगर एक्जाम था तो आपने 90 number score किया, clear है बचो, तो ये क्या हो गया, ये हो गया, percentage हो गया, अब बात करते हैं कि percentile, percentile क्या होता है, कि आपका position बताएगा, जैसे आपका 90 percentile है, इसका मतलब ये हुआ, अगर 100 student ने exam दिया है, तो आपका position कितना है, 90 position है आपका, इसका मतलब आप 89 student से आगे हो, कितने students आगे हो, 89 student से, और आपके जो आगे कितने है, और 10 students आपके आगे है, इसका मतलब आपको position बताया, percentile में, तो ये clear concept है, और बहुत सारे बाच्चे बोलते हैं, कि सर ये percentile, ये marks clear समझ नहीं आता है, कि क्या होता है, और ये सही fair policy नहीं है, rank declare करने के लिए, तो बच् कि जो percentile है, वो cat exam आपने सुना होगा, MBA जो exam, MBA का LEA जो exam होता है, वो उसमें भी percentile कहीं आता है, policy आता है, तो ये verified है, कि percentile एक अच्छा तरीका है, students के rank को calculate करने के लिए, क्योंकि आप जानते हो, कि जो आजकल J.E.M.N. का exam हो रहा है, वो बहुत सारे date पे हो रहा है, हो रहा है, तो आप जानते हैं, कि क्या-क्या factors है, जिसमें आपका rank और जो marks है, वो vary करेगा, आप समझते हैं, कि आपका जो percentile है, वो किस-किस factors के कारण आपका percentile vary करेगा, एक example ले लेते हैं बच्चों, कि माल लेते हैं कि दो student है, एक है A, और second है B, अब बात करते हैं, कि A का जो score है, वो 100 score है, और J-E mean में, और B का जो score है, वो भी 100 score है, तो क्या उनका percentile difference हो सकता है, या same होगा, बच्चे percentile definitely difference होगा, क्यों होगा, मैं बता दे रहा हूँ, क्योंकि वो पहला factor करेगा, कि दो जो बच्चे है, A किस shift में एकजाम दिया है, किस date को एकजाम दिया है, B similarly किस rate को दिया है, किस shift में दिया है, वैसे ही A का जो number of candidate है, वो कितने participate किये थे उस exam में, और जो candidate participate किये हैं, वो ज़्यादा score कितने किये हैं, maximum कितने ज़्यादा score किये हैं, अगर मालनेते हैं, कि बहुत सारे student ने 200 plus score किया है, इसका मतलब यह हुआ, कि जो A student है, उनका percentile definitely नीचे हो जाएगा, in comparison to B, क्योंकि अगर B में ज़्यादा से ज़्यादा score हुआ है, 1500, 150 score हुआ है, तो B का जो rank होगा, वो क्या हो जाएगा, अच्छा percentile है, क्या हो जाएगा, B का percentile अच्छा हो जाएगा, तो point को समझना है, कि जैसे कि किस shift में exam हुआ आपका, आपका जो date कौन से exam का है, जितने student ने participate किये, वो सबसे ज़्यादा highest score कितना कर पा रहे है, तो यह सारे factors matter करते हैं, आपको percentile में, ऐसा कोई भी official formula नहीं है, कि अगर 100 marks है, तो इसका percentile इतना ही होगा, ऐसा कोई calculation नहीं है, बचो, यह मैंने बताया, कि सारे factors depends, इस पे करते हैं, तो आप clear हो गए, कि marks क्या आएगा, उससे percentile का fixed concept कोई भी नहीं है, फिर भी मैं क्या कर रहा हूँ, आपके लिए मैं table present कर रहा हूँ, इसमें आप देख सकते हो, कि कितने marks आएगा, तो कितने percentile आएगा, मैं यह data जो इकठा किया हूँ, कुछ students का data इकठा करके, आपको मैं relative करके ब 3 में कितने marks होता था, 360 का, अभी कितना हो रहा है, 300 marks का, clear बच्चो, तो उसके according मैंने क्या किया है, student का मैंने data collect किया है, उनके marks मैंने उनसे पूछे थे, और उनके जो percentile आए, उसके according मैं compare करके, आपको एक table present कर दे रहा हूँ, इसको आप ध्यान से देखो, और इसको समझो और आप इसको screenshot भी ले लो, ताकि आपको समझ में आए, कि अगर हम इतना marks लाते हैं, तो कितना percentile आएगा, ये मैं बता रहा हूँ, exact नहीं होगा बच्चे, इससे आप समझो कि 5 से 10 नमर भैरी कर सकता है, 15 नमर भी भैरी कर सकता है, तो आपको ध्यान देना है, आप इस table को देख लो, उसके according आप समझ सकते हो, आप आते हैं कि मानेत आपका percentile आगया, तो उसका rank कैसे हम calculate करेंगे, तो हाँ बचो, मैं आपको simple सा एक तरीका बता दे रहा हूँ, एक तो official तरीका भी है, formula भी है, उससे भी आप calculate कर सकते हो, वो मैं आपको यहाँ पे आपको present कर दे र हो, चलो, मालali इते हैं कि total जो student है, याइवी में, 20,020 में 9,000,000 student appear हो रहे हैं, कितने 9,000,000 student appear हो रहे हैं, क्लियर है barchio? हाँ, अगर माल इते हैं कि एक student जो A है, उसका आया है कितना 90% आया है, तो उसका rank कितना होगा, तो आप simple way में calculate करो, कि आपका उस bachey का जो rank होगा, 9, अगर 90 percentile पे, अगर rank का बात किया जाए, तो 90,000 के range में rank जाएगा, मतलब एक्जेक्ट 90,000 नहीं जाएगा, 90,000 के range में जाएगा, कब जाएगा, जब मैंने माना की 9 lakh candidate में एक्जाम जे इमेन के लिए appear हुआ है, तो, के लिए रहे बचो, similarly, मैं एक और एक्जामपल बिता दे रहा हूँ, मालने ते के और एक्जामपल दुसरा है, जिसका 80 percentile आया है, उसका rank कितना होगा, उसका rank होगा, बावू, एक लाख 80,000 के range में rank होगा, मतलब हो गया कि 100 minus 80, कितना बचा 20, 20 into 9, कितना होगया, 180, मतलब पूरा calculate करोगे, इस formula के सब्सक्राइब जो मैंने बता है, तो एक लाख 80,000 हैगा, तो एक लाख 80,000 से थोड़ा मोरा ऊपर हो सकता है, थोड़ा मोरा नीचे हो सकता है, वो depend कौन सा college मिलेगा, clear है बच्चो, चलो बच्चे, आप समझ गए, कि अगर marks लाएंगे, तो क्या मेरा percentile बन सकता है, और जो percentile है, उसके according मेरा rank कितना बनेगा, तो clear है, और फिर भी कोई doubt रहता है बच्चा, तो आप हमारे जो expert का number दिया हुआ है, उस पे आप call करो, और आप समझो, और ये hundred percent free of cost है, इसके लिए आपको कोई charge नहें लिया जाएगा, मेरा मकसद यही है, कि सारे information आपको free of cost बच्चे तक पहुँचे, और वो अच्छे से study कर सकते हैं, अपने career बनाने के लिए, clear है बच्चो, चलो, मिलते हैं अगले वीडियो में, bye, take care.